उत्तर प्रदेश मादमिक सिक्षक संग ठकुराई गुट के सिक्षकों ने 12 सुत्रिय मांगों को लेकर प्रदेश अध्यक्ष जग्दीश पांडे के नितरत में जिलावे दाला ने रिक्षक कारला पर धर्ना प्रदर्शन किया जिसके संबन्द में सिक्षक संग ठकुराई गुट के प्रदेश अध्यक्ष जग्दीश पांडे ने बताया कि सभी सिक्षकों की मांग है कि पुरानी पेंशन योजना को बहाल किया जाए एवं सिक्षकों के लिए कैशले इस्टिकिसा की व्यवस्ता किया जाए तथा को वापस लिया जाए और NPS में सुधार हो तथा कुछ सिक्षकों का नियुक्ति नहीं हो पाया है उनकी नियुक्ति तुरंद किया जाए तथा कारलम में जो फाइल रुकी है उसका तीन दिन के भीतर निस्तालर किया जाए इस उसर पर सिक्षक संग ठकुराई गुट के जि जिला मंत्री डॉक्टर शोबित शिर्वास्ता सहित और सिक्षक मौजूद रहें इस संबन में गुरकपुर नियुस से बात करते हुए मादमिक सिक्षक संग ठकुराई गुट के प्रदेश जगदीश पांडे ने कहा प्रदेश सब्स का ठकुराई गुट के आए जंग एंगाराौध गाराई हे थीशक संगाई ए कि गथीच घनिक गथीच अगले बात कर शोपेट नि KP आदमिक सिक्षक्षन को सब्सक्ता मेरा नाम है जगदीश वानि फ्हगराई मैं संग्धन का प्रदेश का धक्स कुछ पूरे प्रदेश में आज के दिन सिख्षक अपने अपने जिने में दारना प्रदस्थन करके मांग पत्र जिला पे दलन निक्षक के माध्यम से खुब मुक्वंत्री स्रिद्रेश सर्मा को भेज रहा है वारा सुत्री मांगों में परमुख है पुरानी पेंसा नियुजना को लागू करना दूसरा यंपियस्टी कटाउटी सही धंग से जबा होना इसना जो काम के घंटे आज से चार बेज तक कर दिया है वह गलत नियमों के वे रित है वह आज से दोबज़ दाजबज तक भुए होना चाहिए ऐसे ही प्तर शेक्षों के निक्रान का मामला है इसे बारा सुत्री मांग है कारे आलियों में जो फाइल जंप है राजाग्या है कि तीन दिन में करने की दर्स्ता की जाए इन अधिकारियों के परसर प्रापर्टी की जांस की जाए यह सब मांग है उसमें फारा सुत्री मांग है